चलिए आज शुरुआत करते हैं। आज हम पढ़ेंगे क्रिया। देखिए क्रिया के चैप्टर जितने भी इसमें क्वेश्चन आए हुए हैं सभी वो आज हम उनको प्रैक्टिस, आपकी प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, ठीक है। और इससे पहले हमने जितने भी hindi के सारे चैप्टर वाइज आपको करा दिया है, ठीक है। ये आपका प्रैक्टिस है, जो कितने क्वेश्चन आपके पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं UPSSSC की, उनका रिवीजन है और उससे जो भी क्वेश्चन इससे बनते हैं उससे संबंधित इसमें सभी आपको हम बता देंगे, ठीक है। उससे पहले आपने हमारा Youtube Channel सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए हमारा उद्देश्य केवल सब्सक्राइब का होता है, आपसे कुछ नहीं मांगते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारा, देखा गया है क्रिया के किस पक्ष का उदाहरण है, ठीक है। देखा गया है, देखा गया हो क्रिया के किस पक्ष का उदाहरण है, ठीक है। तो ये है देखा गया हो, ठीक है, इसको पूछ रहा है वो क्रिया के किस पक्ष का उदाहरण है, तो ये आपका संभाव्य वर्तमान। देखिए संभावार्थी वर्तमान का अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ है आपका, अगर यहाँ पे बात करी जाए तो मतलब समय वर्तमान काल में क्रिया के वर्तमान काल में पूरा होने का, मतलब पूरा होने की क्या रहती है, संभावना रहती है, ठीक है। मतलब देखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, संभावना है, ठीक है। तो यहाँ पर संभावना व्यक्त कर रहा है वो, ठीक है। तो उस संभाव्य का अर्थ क्या होगा, संभावित, मतलब संभावना है, अनुमान है ऐसा कि देखा गया है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा आपका, संभाव्य वर्तमान होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका आया हुआ क्वेश्चन। देखिए जितने भी क्वेश्चन है आपके UPSSSC की परीक्षाओं में पूछे गए हैं सभी, ठीक है। चलिए दूसरा है आपका, जब कर्ता एक क्रिया समाप्त कर उसी क्षण दूसरी क्रिया में प्रवृत्त होता है तब पहली क्रिया क्या कहलाती है। तो पहली क्रिया जब एक काम हम पूर्ण कर लेते हैं, यानी कि पूर्ण कर लेते हैं, तो उसके बाद जब दूसरा कार्य करते हैं, ठीक है, तो उससे पहली क्रिया क्या कहलाती है, जो पूर्ण कर रहे हैं उस कार्य को हम क्या कहते हैं, तो उसे हम कहते हैं पूर्वकालिक क्रिया, ठीक है। उसे कहते हैं हम पूर्वकालिक क्रिया, क्योंकि जब कर्ता क्या है, एक कार्य समाप्त कर लेता है, ठीक है। कर्ता जब एक कार्य समाप्त कर रहा है तो उसी क्षण दूसरा कार्य प्रवृत्ति क्या हो जाती है, तो पहली क्रिया क्या कहलाएगी, पूर्वकालिक क्रिया कहलाएगी, ठीक है। जैसे कि अगर बात करूं मैं, उसने नहाकर भोजन किया। देखिए अगर एग्जाम्पल्स की बात करें यहाँ पर आपको, जैसे उसने, उसने नहाकर भोजन किया, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गई, दो क्रिया हो गई, ठीक है। पहली क्या हो गई, उसने नहाकर भोजन किया, ठीक है, यहाँ पर पूरा हो गया उसका कार्य नहाने का, उसने बाद में भोजन किया, ठीक है। यहाँ पर दूसरी क्रिया उसकी स्टार्ट हो रही है, तो यहाँ पर क्या कहलाएगी आपकी, पूर्वकालिक क्रिया कहलाएगी, ठीक है, क्योंकि उसके समाप्ति के बाद उसमें भोजन करने का उसमें बोध करा रहा है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है आपका, आया हुआ क्वेश्चन है, आप चल सकते हैं वाक्य में कौन सी वृत्ति है। देखिए इस वाक्य में अगर बात करें आप चल सकते हैं, मतलब चलने का आप में इतनी क्या हो गई, सामर्थ्य है, मतलब यहाँ पर कहने का हो गया उसका आप में इतनी शक्ति है, सामर्थ्य है कि आप चल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा सामर्थ्य सूचक, ठीक है। कौन सी वृत्ति आ जाएगी यहाँ पर, सामर्थ्य सूचक की, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, आया हुआ क्वेश्चन कि जितने भी क्वेश्चन कराऊंगा सभी आपके UPSSSC की परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन हैं और उसमें जितने भी क्वेश्चन बनेंगे उसके टाइप में आपको मैं बता दूंगा क्रिया के, ठीक है। चलिए निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो क्रिया के भेद वाला सही विकल्प है। दीपा ने गाय को चारा खिलाया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, दीपा ने गाय को चारा खिलाया, किसने करा यहाँ पर, तो यहाँ पर बात कर रही हो रही है, देखिए दीपा ने, एक गाय और दीपा की बात हो रही है, ठीक है। तो दीपा ने किसे चारा खिलाया, गाय को चारा खिलाया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगी आपकी, दो कर्मक क्रिया होगी, ठीक है। यहाँ पर क्या होगी आपकी, दो कर्मक क्रिया होंगी, ठीक है। यहाँ पर दो कर्मक क्रिया क्या होंगी, एक तो आपकी दीपा होगी, ठीक है, और दूसरी आपकी गाय हो गई, ठीक है। दूसरी क्या हो गई आपकी, गाय हो गई, ठीक है। चारा क्या हो गया यहाँ पर, एक कर्म, ठीक है, बहुधा कर्म हो गया, ठीक है। दूसरा कर्म हो गया एक गाय, ठीक है, चारा और गाय, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गई, देखिए तो यहाँ पर गाय और चारा क्या होगी, दो क्रिया हो गई, ठीक है। गाय और चारा किसने खिलाया, दीपा ने गाय को चारा, ठीक है। तो यहाँ पर दो क्रिया आपकी हो गई, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प में से उस विकल्प का चयन करें जो पक्ष के भेद का सही विकल्प हो। दीपा लगातार पढ़ती, दीपा लगातार पढ़ाई करती थी इसलिए कक्षा में प्रथम आई। देखिए यहाँ पर क्या है उसका, अगर बात की जाए तो उस पक्ष का भेद का सही विकल्प। देखिए यहाँ पर अगर देखा जाए दीपा लगातार पढ़ाई करती है तो यहाँ पर क्या होगा, ऐसे में क्या होता है, देखिए तो यहाँ पर मतलब उसका क्या हो गया, अगर आप विकल्प को देखें तो उसका मतलब हो गया वो अभ्यास बोधक पक्ष, मतलब उसका पक्ष क्या होगा यहाँ पर देखा जाए तो उसका अभ्यास करने से तो प्रथम आई है, यानी कि लगातार पढ़ती है तो अभ्यास करती है वो, ठीक है। तो इसलिए इसका क्या आएगा यहाँ पर, अभ्यास बोधक पक्ष आएगा, ठीक है। अभ्यास बोधक पक्ष में देखिए अगर बात करें तो इस पक्ष में क्या होता है, किसी भी कार्य के मतलब लगातार कोई भी क्रिया क्या होती है, नेकी के रूप में होने की सूचना प्राप्त होती है लगातार, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन की अगर बात करें, देखिए यहाँ पर जो आया है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प में से उस विकल्प का चयन करें जो वृत्ति सही वाक्य के भेद का विकल्प है। यदि सारा सामान मिल गया तो भोजन अच्छा बनेगा। मतलब वो कह रहा है, देखिए यदि सारा सामान मिल गया तो भोजन अच्छा बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपके वृत्ति की बात कर रहा है तो इसकी बात हो रही है यहाँ पर संकेतार्थ, ठीक है। संकेतार्थ क्यों हो रहा है? देखिए प्रश्न वाक्य में सारा सामान मिल गया, मतलब संकेत कर रहा है सारा सामान मिल गया तो भोजन अच्छा बनेगा, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा है, संकेतार्थक वृत्ति का बोध कर रहा है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो पक्ष का भेद का सही विकल्प है। अब सीता चलने लगी है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करी जाए तो यहाँ पर कौन सा पक्ष होगा आपका, यहाँ होगा आपका आरंभ बोधक पक्ष। देखिए आरंभ बोधक पक्ष क्यों होगा, क्योंकि इस क्रिया में क्या हो रहा है, क्रिया के आरंभ होने की स्थिति का बोध हो रहा है। क्या हो रहा है यहाँ पर, क्रिया के आरंभ होने की स्थिति का बोध हो रहा है, ठीक है। क्रिया के आरंभ होने की स्थिति का क्या हो रहा है यहाँ पर, बोध हो रहा है, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पर, आरंभ बोधक पक्ष होगा, ठीक है। देखिए बात करें प्रगति बोधक पक्ष क्या होता है, देखिए प्रगति बोधक पक्ष होता है आपका, इस क्रिया में क्या होता है, निरंतर क्रिया, मतलब निरंतर, मतलब क्रिया के क्या होता है, निरंतर क्रिया के, क्रिया के निरंतर, ठीक है, क्रिया के निरंतर प्रगति का बोध होता है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, क्रिया के निरंतर प्रगति का बोध होता है, ठीक है, इसमें प्रतिबोधक में। और बात करें पूर्णता बोधक पक्ष, देखिए पूर्णता बोधक पक्ष में क्या होता है, यहाँ पर क्या होता है, क्रिया के पूर्ण कार्य, मतलब इसके अंदर क्या होता है, क्रिया के पूर्ण समाप्त, मतलब पूर्ण समाप्ति का ज्ञान होता है, मतलब पूर्ण समाप्त होता है पूर्णबोधक में, पूर्ण समाप्ति का क्या होता है यहाँ पर ज्ञान होता है, ठीक है। सात्य सात पात्य बोधक की अगर बात करें, देखिए इसमें होता है आपका, अगर इसको देखें तो इसमें क्या होता है, क्रिया के क्या होता है, मैंने आपको बताया था निरंतर बोधक, मतलब निरंतर का बोध होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, निरंतर का बोध होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित पक्षों में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो वृत्ति के सही भेद का विकल्प है। जरा मेरी सहायता कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है उसका, देखिए तो इस विकल्प, इस, इस वाक्य में क्या है, जरा मेरी सहायता कीजिए। तो यहाँ पर है आपका विद्यार्थ, ठीक है, क्या है यहाँ पर? विद्यार्थ। विद्यार्थ का अर्थ क्या होता है? विधि संबंधी अथवा क्रिया करने का भाव, ठीक है। विद्यार्थ का अर्थ क्या होता है? क्रिया करने का भाव, ठीक है, क्रिया करने का भाव। तो यहाँ पर भाव हो रहा है, जरा मेरी सहायता कीजिए। देखिए इसका मतलब क्या है, मतलब सहायता कीजिए तो उसकी इच्छा बोधक है, ठीक है, वो कर भी सकता है, उसकी सहायता नहीं भी कर सकता, ठीक है। तो यहाँ पर क्रिया करने का क्या होता है, भाव होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए यहाँ पर आया है, उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए वाक्य में क्रिया के भेद वाला सही विकल्प है। सोहन चाय पीकर बैठा है, ठीक है, तो सोहन चाय पीकर बैठा है मतलब यहाँ पर क्या हो गया, तो उसने क्या किया, यहाँ पर अगर क्रिया के भेद वाला सही विकल्प तो यहाँ पर क्या होगा, पूर्णकालिक क्रिया होगी। पूर्णकालिक क्रिया क्या होगी, जब कर्ता किसी कार्य को क्या कर लेता है, समाप्त कर लेता है, ठीक है, और दूसरा आरंभ करता है, तो उसे क्या कहते हैं हम, पूर्णकालिक क्रिया कहते हैं उससे पहले, ठीक है। तो यहाँ पर पूर्णकालिक क्रिया होगी क्योंकि रोहन क्यों है, चाय पीकर बैठा है, क्योंकि वो चाय पीकर बैठा है तो यहाँ पर उसका कार्य पूर्ण हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगी आपकी, पूर्वकालिक क्रिया होगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में प्रेरणात्मक क्रिया कौन सी है। देखिए प्रेरणात्मक क्रिया कौन सी है, यहाँ पर देखा जाए तो प्रेरणात्मक क्रिया कौन सी है यहाँ पर देखिए अगर बात करें तो यहाँ पर प्रेरणात्मक क्रिया होगी आपकी दिलाना, ठीक है, प्रेरणात्मक क्रिया होगी आपकी दिलाना होगी। क्यों होगी, देखिए इसमें क्या है, कर्ता जो है, जो कर्ता है वो क्या कर रहा है, स्वयं कार्य न करके, मतलब क्या कर रहा है वो, स्वयं कार्य न करके किसी दूसरे से कार्य करने को क्या करता है वो, प्रेरित करता है, ठीक है। किसे करता है वो, प्रेरित करता है, किसमें, प्रेरणात्मक क्रिया में, ठीक है। तो यहाँ पर दिलाना क्या होगी, प्रेरणात्मक क्रिया होगी, ठीक है, क्योंकि वो दूसरे से उसे मतलब क्या कर रहा है, दिलाना, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगी, प्रेरणात्मक क्रिया होगी, ठीक है। तो यहाँ पर दिलाना शब्द में प्रेरणात्मक क्रिया होगी, क्योंकि कर्ता जब स्वयं ना कार्य करके दूसरे को उसमें प्रेरित करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, पढ़ रहा था को इसमें कौन सी क्रिया है। देखिए पढ़ रहा था इसमें कौन सी क्रिया है, तो यहाँ पर अगर बात करें, देखिए अगर ऐसे वाक्य में जहाँ पर दो क्रियाओं का क्या हो, अगर जहाँ पर क्या हो, दो क्रियाओं का क्या हो, संयोग हो, ठीक है, संयोग निर्मित होता है तो उसे क्या कहते हैं हम, संयुक्त क्रिया कहते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं हम, संयुक्त क्रिया कहते हैं, ठीक है, क्योंकि पढ़ रहा है, ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, वह शाम को घर आए, घर जाएगा, वह शाम को घर जाएगा, वाक्य में वृत्ति का अर्थ कौन सा है? देखिए तो उसका मतलब वो कह रहा है वह शाम को घर जाएगा। देखिए इसमें क्या कह रहा है, मन की स्थिति की बात कर रहा है, मतलब उसके मन में वृत्ति आ सकती है कि वो घर जाए या नहीं जाए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, निश्चयार्थ होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, निश्चयार्थ होगा। निश्चयार्थ क्यों होगा, क्योंकि वाक्य के द्वारा मतलब रूपों को व्यक्त करता है, क्योंकि उसका आहार जो है वक्ता क्या करता है, मस्तिष्क में इच्छा, संभावना, अनुमान आदि में क्या करता है वो, देखिए मन में जो उसकी इच्छा होती है, जा उसकी किसी चीज़ की अनुमान हो, संभावना हो, ठीक है, तो उसे क्या करता है वो निश्चित हो, तो उसका बोध, वृत्ति का बोध होता है, ठीक है। तो वहाँ पर घर जाने की निश्चय निश्चय की वृत्ति होगी, ठीक है। तो घर जाने क्या होगी, निश्चय की उसमें वृत्ति होगी, ठीक है। तो यहाँ पर निश्चयार्थ विधि यानी कि निश्चयार्थ वृत्ति आपकी होगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, वह भोजन बनाता है, वाक्य में कौन सा पक्ष है, ठीक है। तो वह भोजन बनाता है, देखिए यहाँ पर अगर देखें वह भोजन बनाता है, ठीक है, वाक्य में क्या है आपकी आवर्ती मूलक है, इसमें क्या है आपका आवर्ती मूलक, ठीक है। तो यहाँ पर है आपका आवृत्ति मूलक, ठीक है, वह भोजन बनाता है, ठीक है। तो इसमें क्या मतलब है, इसमें क्रिया क्या हो रही है, सदैव क्रिया बनी रहती है। इसमें क्या होता है, सदैव क्रिया बनी रहती है, ठीक है, किसमें, वह भोजन बनाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका आवर्ती मूलक, ठीक है, क्योंकि जिसमें क्रिया सदैव बनी रहती है तो वहाँ पर आपका आवर्ती मूलक होता है, ठीक है। देखिए सातवें प्रत्यय की अगर बात करें तो इसमें क्या होता है, देखिए इस पक्ष में क्रिया वर्तमान में, इसमें क्या होता है, इसमें वर्तमान में, ठीक है, इसमें वर्तमान, वर्तमान में चालू रहने का बोध होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, वर्तमान में चालू रहने का बोध होता है, ठीक है, रहने का बोध होता है, ठीक है। अब बात करें स्त्यात्मक की, देखिए स्त्यात्मक में क्या होता है, अगर इसमें क्या होता है, देखिए स्त्यात्मक इसमें क्या होती है, कार्य संपूर्ण, मतलब संपूर्ण हो, संपूर्ण वाक्य का इसमें क्या होता है, गठन होता है, मतलब संपूर्ण कार्य स्त्यात्मक संपूर्ण अगर देखा जाए तो क्रिया रूप से व्यक्त न होकर क्या होती है, संपूर्ण वाक्य गठन व्यक्त होता है, ठीक है, वाक्य गठन से व्यक्त होता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, वाक्य अस्तित्व स्थिति का बोध कराता है, ठीक है, का बोध कराता है, स्थिति का वो बोध कराता है, ठीक है। अब बात करें पूर्ण पक्ष की, देखिए पूर्ण पक्ष में क्रिया पूरी तरह समाप्त हो जाती है। इसमें क्या होता है आपका, क्रिया पूरी तरह समाप्त हो जाती है, ठीक है, पूरी तरह क्या हो जाती है इसमें, समाप्त हो जाती है, ठीक है। तो वहाँ पर पूर्ण पक्ष होगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्रिया के जिस रूप से क्रिया निष्पादन के समय का ज्ञान हो उसे क्या कहते हैं? ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम काल। ठीक है, क्रिया के जिस रूप से क्रिया निष्पादन के समय का ज्ञान हो उसे काल कहते हैं। काल क्यों कहते हैं? देखिए अगर यहाँ पर बात की जाए तो काल का मतलब क्या होगा? देखिए जिससे, जिस रूप से कार्य के होने का समय का पता चलता हो, ठीक है, कार्य का चलता हो समय का पता चलता हो तो उसे हम काल कहते हैं। मतलब कहने का कार्य समय और उसकी पूर्ण अपूर्ण अवस्था के ज्ञान का रूपांतरण को हम काल कहते हैं। ठीक है, देखिए काल के भेद कितने होते हैं? तो काल के तीन भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं आपका? वर्तमान काल, ठीक है, वर्तमान काल एक हो गया वर्तमान, दूसरा होता है आपका भूतकाल, ठीक है, भूतकाल, तीसरा होता है आपका भविष्य काल, ठीक है, भविष्य काल, ठीक है। तो काल कितने होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, क्रिया के जिस रूप से क्रिया के निष्पादन के समय का ज्ञान हो उसे हम काल कहते हैं। ठीक है, कौन सा कार्य किस समय में हो रहा है, ठीक है, तो उससे हमें उसका पता चलता है, तो वो काल में पता चलता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जिस क्रिया के से संचालित व्यापार का फल कर्ता को छोड़कर कर्म पर पड़ता है उसे कौन सी क्रिया कहते हैं? देखिए इसमें कह रहा है जिस क्रिया से संचालित, मतलब क्रिया से, क्रिया का फल काय पे पड़ता हो, कर्ता को छोड़कर काय पे पड़ता हो, कर्म पर पड़ता हो। ठीक है, ठीक है, जिस क्रिया में कर्म का होना जरूरी होता है तो वहां पर आपकी क्या होती है, सकर्मक क्रिया होती है। ठीक है, जहां पर क्रिया का कर्ता को छोड़ कर्म पर पड़ता है तो वहां पर आपकी सकर्मक क्रिया होती है। ठीक है, इन क्रियाओं का असर क्या होता है, कर्ता पर न पड़कर किस पर पड़ता है आपका, यहाँ पर कर्ता पर न पड़कर किस पर पड़ता है आपका, कर्म पर पड़ता है। ठीक है, तो वहां पर आपकी सकर्मक क्रिया होती है। ठीक है, जैसे अगर हम बात करें, देखिए अगर बात करें विकास पानी पीता है, ठीक है, विकास पानी पीता है, ठीक है, विकास पानी पीता है, तो यहाँ पर क्या हो गया, पीता है मतलब क्या हो गया, पीता है, तो यहाँ पर पीता हो गया आपकी क्रिया हो गई। ठीक है, ये क्या हो गया आपकी क्रिया हो गई। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया, क्रिया का फल आपका किस पर नहीं पड़ गया, तो यहाँ पर कर्म जो है आपका क्या है, पानी। ठीक है, कर्म क्या है आपका, पानी। ठीक है, तो पानी पर न पड़कर क्या पड़ रहा है, वो पीता है। ठीक है, तो आपकी यहाँ पर क्या होगी, आपकी सकर्मक क्रिया होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं। ठीक है, तो क्रिया के मूल रूप को हम कहते हैं धातु। ठीक है, क्या कहते हैं, धातु कहते हैं। देखिए क्रिया के मूल रूप को कहते हैं धातु। धातु क्रिया के पद अंश को कहते हैं। धातु क्या कहते हैं, क्रिया, धातु जो कहते हैं हम, क्रिया के पद के उस अंश को कहते हैं, ठीक है, क्रिया के उस पद अंश को कहते हैं जो क्रिया के प्राय सभी रूपों में पाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, राम सो रहा है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है, ठीक है। तो देखिए राम सो रहा है तो इसमें कौन सी क्रिया होगी, तो राम को देखा जाए यहाँ पर राम सो रहा है, देखिए राम सो रहा है तो इसमें क्या होगी आपकी अकर्मक क्रिया होगी, क्योंकि यहाँ पर क्या है, राम क्या है आपका कर्ता, ठीक है, राम क्या है यहाँ पर कर्ता हो गया राम, ठीक है। सो क्या रहा है वो क्रिया कर रहा है, ठीक है, सोने की कर रहा है, क्रिया कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगी आपकी अकर्मक क्रिया होगी। देखिए इसमें क्या होता है, अकर्मक क्रिया में जिस क्रिया का फल कर्ता पर ही पड़ता है, ठीक है, जिस क्रिया का फल किस पर पड़ता है, कर्ता पर ही पड़ता है, तो वहां पर क्या होती है आपकी अकर्मक क्रिया होती है, ठीक है। इस क्रिया में क्या होता है, कर्म का अभाव होता है, ठीक है, इसमें क्या होता है, कर्म का अभाव होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए निम्न में प्रेरणात्मक क्रिया है, ठीक है, तो इसमें कौन सी प्रेरणात्मक क्रिया है, देखिए यहाँ पर अगर हम देखें प्रेरणात्मक क्रिया किसमें है, तो यहाँ पर आपका गिरना में प्रेरणात्मक क्रिया है। देखिए प्रेरणात्मक शब्द का प्रथम प्रेरणात्मक क्रिया क्यों होगा, क्योंकि यहाँ सकर्मक दो कर्म, क्योंकि यहाँ पर सकर्मक और अकर्मक, सकर्मक, ठीक है, और अकर्मक, ठीक है, दोनों क्रिया यहाँ पर बनती हैं, ठीक है, तो इसलिए गिरना, गिरना क्या होगा आपका प्रेरणात्मक क्रिया होगा, ठीक है। देखिए इसमें क्या होता है, मूल क्रिया में क्या जोड़ा जाता है आपका, इसमें आना जोड़ा जाता है, ठीक है, इसमें क्या जोड़ा जोड़ा जाता है, आना जोड़ने से क्या बनती है, प्रेरणात्मक क्रिया बन जाती है, ठीक है। मूल क्रिया में क्या आना जोड़ने से, ठीक है, और प्रथम प्रेरणात्मक क्रिया में बाना जोड़ने से क्या बनती है, द्वितीय प्रेरणात्मक क्रिया बन जाती है, ठीक है। जैसे करना, देखिए करना क्या हो गया आपका, प्रथम प्रेरणात्मक क्रिया हो गया, ये क्या हो गया, प्रथम प्रेरणात्मक क्रिया हो गई, ठीक है, प्रेरणात्मक क्रिया हो गई, ठीक है। अगर बात करें करवाना, ठीक है, करवाना, ठीक है, तो ये क्या हो गया आपकी द्वितीय प्रेरणात्मक क्रिया हो गई, ठीक है, द्वितीय प्रेरणात्मक क्रिया हो गई, ठीक है। तो पहली जो होती है प्रथम प्रेरणात्मक क्रिया होती है, जिसमें बाना आना लग जाता है, वहां पर द्वितीय प्रेरणात्मक क्रिया होती है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, गिर के बाद गिर में क्या लगा है आपका, गिराना, ठीक है, तो यहाँ पर क्या लग गया आपका, गिराना, ठीक है, गिराना, ठीक है, तो क्या हो गई आपकी द्वितीय प्रेरणात्मक क्रिया हो गई, ठीक है, तो इसलिए क्या बोलते हैं, प्रेरणात्मक क्रिया होगी, ठीक है, किसमें, गिराना, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया छांटिए। देखिए इसमें सकर्मक क्रिया की अगर बात करें तो सकर्मक क्रिया कौन सी है आपकी? देखिए यहाँ पर अगर सकर्मक क्रिया देखी जाए तो सकर्मक क्रिया किसमें होगी आपकी? लिखना, ठीक है। सकर्मक क्रिया किसमें होगी आपकी? लिखना में। देखिए लिखना में क्यों होगी, यहाँ पर अगर हम देखें सोना, तो सोने में सोना, मुस्कुराना, चलना, ठीक है, तो इनमें क्या है आपकी मुख्य क्या है? अकर्मक क्रिया है, ठीक है। इसमें क्या है आपकी? अकर्मक क्रिया है, ठीक है। ये क्या है? चलना, सोना, मुस्कुराना क्या है आपकी? अकर्मक क्रिया है, ठीक है। तो सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? देखिए इसमें क्या होता है आपका, यदि किसी से मूल क्रिया में अकर्मक मानी जाती है, ठीक है, जो मूल क्रिया होती है वो क्या मानी जाती है? अकर्मक मानी जाती है, ठीक है। क्योंकि लिखना शब्द में क्या है आपका प्रश्न, मतलब इसमें कह रहा है वो, मतलब ऐसी क्रियाएं जिनसे कर्म, मतलब सकर्मक क्रिया की बात करें तो ऐसी क्रियाएं होती हैं जिनसे कर्म या कर्म के होने की संभावना हो, ठीक है, जिनसे कर्म या कर्म होने की संभावना हो, ठीक है, कर्म होने की क्या हो, संभावना हो, ठीक है, तो वहाँ पर क्या कहलाती है आपकी? सकर्मक क्रिया कहलाती है, ठीक है। अब अकर्मक क्रिया की बात करें तो अकर्मक क्रिया क्या होती हैं आपकी? अकर्मक क्रिया वे होती हैं जिन क्रियाओं का व्यापार तथा परिणाम कर्ता पर ही होता है, ठीक है, काय पर होता है? कर्ता पर ही इसका परिमाण होता है, ठीक है, परिणाम होता है, ठीक है, किस पर होता है? कर्ता पर ही होता है, तो वो अकर्मक क्रिया कहलाती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, क्रियार्थक संज्ञा सदा किस रूप में रहती है? क्रियार्थक सदा किस रूप में रहती है? तो ये रहती है आपकी एक वचन पुल्लिंग में, ठीक है, तो ये रहती है आपकी सदा एक वचन पुल्लिंग में। देखिए अगर बात करें यहाँ पर, देखिए जब क्रिया की संज्ञा की तरह अगर उसका प्रयोग होता है तो ऐसी क्रियात्मक क्रिया संज्ञा क्या कहते हैं उसे हम, सदा एक वचन रहती है, ठीक है। जैसे कि अगर बात करें तो एक वचन कैसे की बात करें, देखिए अगर हम बात करें उदा-, उदाहरण की अगर बात करें, अगर उदाहरण की बात करें, टहलना स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। देखिए टहलना स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, ठीक है, के लिए अच्छा है। तो यहाँ पर जो टहलना आया है वो आपका ये क्या है आपका क्रियात्मक संज्ञा है, ठीक है। यहाँ पर क्या है? क्रियात्मक संज्ञा है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा संयुक्त क्रिया का भेद नहीं है? ठीक है, देखिए कौन सा संयुक्त क्रिया का भेद नहीं है। देखिए अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आपका आकाश बोधक संयुक्त क्रिया का भेद होगा, ठीक है, निश्चय बोधक, नित्य बोधक, ठीक है, तो नाम बोधक यहाँ पर संयुक्त क्रिया का भेद नहीं है, ठीक है।
चलिए जैसे कि अगर बात करें, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए जितने भी क्वेश्चन हैं सभी इसी तरीके से इसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है आपका, आया हुआ क्वेश्चन है, हथियाना चिकना चिकनाना किस प्रकार की क्रिया है, ठीक है। तो ये किस प्रकार की क्रिया है? देखिए जिसमें इस पर देखिए हथियाना, इनमें क्या है, नाम धातु क्रिया है। नाम धातु क्रिया क्यों है? देखिए नाम धातु क्रिया वो होती है जिसमें संज्ञा या विशेषण से मिलकर बनने वाली क्रिया, मतलब क्या होती है, संज्ञा या विशेषण, संज्ञा या विशेषण, विशेषण से मिलकर बनने वाली क्रिया, ठीक है, मिलकर बनने वाली नाम धातु क्रिया कहलाती है, ठीक है। क्यों कहलाती है? जैसे हाथ से क्या हो गया, हथियाना, ठीक है, हाथ से हथियाना, ठीक है, ठीक है, ऐसे ऐसे हो गया, बात जैसे चिकना से चिकनाना, ठीक है, चिकना से चिकनाना, ठीक है। तो इस तरीके से शब्द आते हैं तो वो क्या कहलाती हैं, आपकी नाम धातु क्रिया कहलाती हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, आप पढ़कर अब पढ़कर क्या होगा, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? देखिए अब पढ़कर क्या होगा, तो इस कार्य में, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है, तो यहाँ पर है आपकी पूर्वकालिक क्रिया, ठीक है। तो मतलब कर्ता क्या कह रहा था यहाँ पर, अब पढ़कर क्या होगा, तो यहाँ पर क्या आपकी पूर्वकालिक क्रिया, ठीक है। जब कर्ता एक कार्य को समाप्त कर लेता है, ठीक है, तो वहां पर दूसरी क्रिया प्रारंभ करता है, तो पहली क्रिया क्या कहलाती है आपकी, पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है, ठीक है। क्योंकि इसमें क्या होता है, दो क्रिया एक साथ चलें तब उसे संयुक्त क्रिया कहते हैं, ठीक है। जब दो क्रिया एक साथ चलती हैं तो उसे क्या कहते हैं हम, संयुक्त क्रिया कहते हैं, ठीक है। जैसे वह पढ़ने लगा, वह रोने लगा। एक एग्जाम्पल्स की अगर बात करें, देखिए संयुक्त क्रिया क्या होती, वह पढ़ने लगा, पढ़ने लगा, पढ़ने लगा, फिर रोने लगा, ठीक है, वह रोने लगा, वह पढ़ने लगा, वह रोने लगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया आपकी संयुक्त क्रिया हो जाती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है, अब पढ़कर क्या होगा, ठीक है, अब पढ़कर क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आपकी पूर्णकालिक क्रिया, ठीक है, क्योंकि एक ही वाक्य किसमें बात कर रहा है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में प्रणात्मक क्रिया कौन सी है, ठीक है। तो निम्न में प्रणात्मक क्रिया कौन सी है आपकी, तो यहाँ पर प्रणात्मक क्रिया आपकी जगाना, ठीक है। देखिए प्रणात्मक क्रिया क्या होती है, प्रणात्मक क्रियाएं अकर्मक तथा सकर्मक दोनों क्रियाओं से बनती हैं, ठीक है। कैसे बनती हैं आपकी, अकर्मक और सकर्मक क्रियाएं दोनों से बनती हैं, ठीक है। जैसे आना, लाना, वाना जोड़ने से क्या बनती हैं, ये आपकी प्रणात्मक क्रिया बनती हैं। कैसे, जैसे आना हो गया, ठीक है, मैंने आपको पहले ही बताया था, आना हो गया, बाना हो गया, ठीक है, लाना हो गया, ठीक है। तो इनसे क्या बनती है आपकी प्रणात्मक क्रिया बनती है, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पर बात करें जग से क्या हो गया आपका, यहाँ पर देखा जाए जगाना, ठीक है, जगाना से क्या बन जाएगा, जगाना, ठीक है, जगाना से क्या बन जाएगा आपका, जगवाना, ठीक है।
तो इसी तरीके से उठ, तो यहाँ पर बहुत सारे जिसमें भी आपका आना बाना लाना बनता हो तो वहाँ पर क्या होती है आपकी प्रेरणात्मक क्रिया बनती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बालक इस पुस्तकालय में पढ़ रहा है, वाक्य में क्रिया है। देखिए बालक पुस्तकालय में पढ़ रहा है तो इसमें कौन सी क्रिया है? तो यहाँ है आपकी सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया क्यों होगी? क्योंकि बालक क्या है, पुस्तकालय में पढ़ रहा है, ठीक, क्योंकि देखिए वो क्रिया कर रहा है कर्म की आवश्यकता, क्योंकि वो कर्म कर रहा है, ठीक है, कर्म की आवश्यकता जहाँ पर होती है तो वहाँ पर क्या होती है आपकी सकर्मक क्रिया होती है, ठीक है। इसका असर किस पर पड़ता है? सीधा बालक पर। बालक क्या है यहाँ पर, ठीक है, तो कर्म, ठीक है, तो कर्म पर पड़ता है, ठीक है, तो वहां पर क्या होती है आपकी सकर्मक क्रिया होती है। अगला क्वेश्चन है आपका, मीरा जोर से हंसी, यह वाक्य किस प्रकार की समुचित उदाहरण है, ठीक है। तो यह क्या है आपका अकर्मक क्रिया है, ठीक है। अकर्मक क्रिया क्यों होगी? देखिए यहाँ पर क्या है, अकर्मक क्रिया समुचित होगी, क्यों होगी? क्योंकि ऐसी क्रिया जिसका प्रभाव किस पर पड़ता है, कर्ता पर पड़ता है, ठीक है। किस पर पड़ता है प्रभाव? कर्ता पर पड़ता है, ठीक है। तो वहां पर क्या होती है आपकी, आपकी अकर्मक क्रिया होती है, ठीक है। यहाँ पर कर्म की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। काय की आवश्यकता नहीं होती है यहाँ पर, कर्म की आवश्यकता नहीं होती है, तो वहाँ पर क्या कहलाती है, अकर्मक क्रिया कहलाती है, ठीक है। जहाँ यहाँ पर हंसने का जो प्रभाव है वो केवल मीरा कर्ता पर पड़ता है, ठीक, काय पर पड़ेगा हंसने का प्रभाव? केवल मीरा पर पड़ेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, मैं मैंने रमेश को पत्र लिखवाया, इस वाक्य में लिखवाया कौन से प्रकार की क्रिया है, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो है आपकी मैंने रमेश से पत्र लिखवाया, ठीक है, तो इस वाक्य में क्या आपका लिखवाया प्रेरणात्मक क्रिया है, ठीक है। ये क्या है लिखवाया मतलब प्रेरणात्मक प्रेरणात्मक क्रिया होगी, ठीक है। क्यों होगी? क्योंकि इसमें कर्ता का स्वयं कार्य न करके, मतलब कर्ता क्या कर रहा है यहाँ पर, स्वयं कार्य न करके, मतलब स्वयं कार्य नहीं कर रहा है, वो दूसरे से करवा रहा है, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होगी, प्रेरणात्मक क्रिया होगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, चूड़ी अच्छी थी कौन सी क्रिया है, ठीक है। चूड़ी अच्छी थी, मैं थी कौन सी क्रिया है, ठीक है। तो इसमें कौन सी क्रिया है, तो यहाँ पर है आपकी योजक क्रिया, ठीक है। योजक क्रिया क्यों होगी? देखिए चूड़ी अच्छी थी, ठीक है, मैं थी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका दो, जब योजक दो वाक्यांशों को जोड़ने का काम करें तो उसे संबंध घोतक या योजक क्रिया कहते हैं, ठीक है। उसे संबंध घोतक या योजक क्रिया कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दो वाक्यों का काम जोड़ने का काम हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगी आपकी योजक क्रिया होगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मूल अकर्मक धातुओं के साथ प्रत्यय जोड़कर बनाई गई क्रिया धातु क्या कहलाती है, ठीक है। तो ये कहलाती है आपकी साधित सकर्मक क्रिया, ठीक है। ये कहलाती है आपकी साधित सकर्मक क्रिया।
देखिए साधित सकर्मक क्रियाएं क्या होती हैं, जिसका मूल क्रिया के रूप में, मतलब क्या होता है इसमें, मूल क्रिया के रूप में धातु, मूल क्रिया के रूप में जो धातु होती है उसे क्या कहते हैं हम, साधित सकर्मक क्रिया कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक सकर्मक मतलब एवं एक अकर्मक एवं सकर्मक दो प्रकार की होती हैं, अकर्मक और सकर्मक दो प्रकार के यहाँ पर क्रिया होती हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है, ठीक है। तो इसमें अकर्मक क्रिया है, यहाँ पर देखा जाए तो अकर्मक, मैं गेहूं पिसवाता हूँ, श्याम निबंध लिखता है, राम मोहन को रुला रहा है, ठीक है। तो पानी बरस रहा में क्या है आपकी अकर्मक क्रिया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो है मतलब अकर्मक, यहाँ पर जो है कर्ता का फल किस पर पड़ता था, देखिए इस क्रिया में व्यापार का फल कर्ता पर पड़ता है, ठीक है, कर पड़ता है, कर्ता पर पड़ता है, ठीक है। कर्म साथ में नहीं होता है, इसमें क्या होता है, कर्म साथ में नहीं हो रहा है, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं हम, अकर्मक क्रिया कहते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं हम, अकर्मक क्रिया कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पानी बरस रहा है, ठीक है, तो पानी बरस रहा है, यहाँ पर क्या होगी आपकी अकर्मक क्रिया होगी, ठीक है। गेहूं पिसवाता है, श्याम निबंध लिखता है, राम मोहन को रुला रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगी आपकी सकर्मक क्रिया होगी, ठीक है, इनमें क्या होगी आपकी सकर्मक क्रिया होगी, ठीक है। चलिए आपका लास्ट क्वेश्चन है आज का, हथियाना में कौन सी क्रिया है, ठीक है। तो हथियाना में आपकी मैंने पहले बता दिया आपकी नाम धातु क्रिया है, ठीक है। देखिए नाम धातु क्रिया वो होती हैं जो संज्ञा, नाम धातु क्रिया क्या होती हैं, जो संज्ञा, ठीक है, जो संज्ञा सर्वनाम, ठीक है, सर्वनाम या विशेषण के प्रत्यय जोड़कर बनाई जाती हैं, ठीक है, विशेषण से प्रत्यय जोड़कर बनाई जाती है, तो उन्हें हम नाम धातु क्रिया कहते हैं, ठीक है। देखिए इसकी मैंने क्लास आपको पहले भी करा दी है, अगर आपको ये अभी भी समझ में नहीं आता है तो वो क्लास आप ज़रूर देख लें एक बार, आपको सारी क्रिया की समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद, और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें।